हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? ठीक चल रही है आप लोग की पढ़ाई? आज हम लोग राष्ट्रीय अनुसूचित जनजाति आयोग के बारे में पढ़ेंगे, ठीक है। इसके पहले हमने आपका SC कमीशन खत्म किया था और आपको शायद याद होगा, सभी को याद होगा, जो national commission of scheduled tribe, उसका ऐतिहासिक विकास ठीक यहीं से है। देखिए, परीक्षा अब आपको सभी को पता होगा, अब 24 अप्रैल की जगह 19 जून हो चुकी है, तो आपके पास समय मिला है। समय मिलने का मतलब बिल्कुल भी नहीं है कि अब आराम से हम करेंगे तैयारी। आप लोग प्लीज़, अब तो विस्तार से पढ़ने का समय है, बहुत बेहतर तरीके से आप पढ़िए, आपके अच्छे से नोट्स बनाइए, उनकी तैयारी कीजिए, वो बाद में बहुत काम आएँगे आपको। और हाँ, आगे हम एक MPPSC प्रीलिम्स के लिए टेस्ट सीरीज भी लाने वाले हैं, जो बहुत कम प्राइस में होगी और उसके जो प्रश्न होंगे वो प्रश्न प्रयास करेंगे ऐसे प्रश्न होंगे जो एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से आपके लिए बहुत महत्वपूर्ण होंगे। और साथ ही अब यूजीसी नेट का जो एग्ज़ाम होने वाला है इस जून में, उसके लिए भी जो समाज कार्य विषय है उसके लिए भी हम एक टेस्ट सीरीज का लाने का प्रयास कर रहे हैं, जो आपके लिए एग्ज़ाम को लेकर काफ़ी ज़्यादा आपके लिए यूज़फुल होगा वो, ठीक है। चलिए स्टार्ट करते हैं हम लोग आज का राष्ट्रीय अनुसूचित जनजाति आयोग। देखिए, जब भारत स्वतंत्र हुआ था, आपको हमने बताया था, उसमें भारत के संविधान के आधार पर बहुत से कुछ चीज़ें पहले से संविधान में डाल दी गई थी, लेकिन उसका इम्प्लीमेंट होना, उसका लागू होना थोड़ा सा थोड़ा सा कहीं ना कहीं तो ऐसा है नहीं कि परिवर्तन क्रमिक ना होकर एक बार में हो जाए, अचानक हो जाए, ऐसा संभव नहीं हो सकता ना। तो इस आधार पे क्या होता है कि संविधान में तो बना दिया गया, लेकिन आगे जैसे जैसी हमें आवश्यकताएँ होती गई, वैसी वैसी आवश्यकताओं के आधार पर हम उसमें सुधार करते चले गए। जैसे शुरुआत में आप हमने बताया कि जो national commission of schedule caste and और national commission of schedule tribe, दोनों का जन्म एक ही आधार पे हुआ। उसके बाद व्यवस्था हुई तो एक सदस्य से बहु सदस्य हो गया। फिर उसके बाद हुआ तो उसको संवैधानिक दर्जा उस आयोग को मिला और उस समय ये दो भागों में बढ़ गए। एक schedule commission, national commission of schedule caste में आ गया और दूसरा हो गया national commission of schedule tribe. इसको संविधान में बाकायदा आर्टिकल में जगह मिली हुई है, इसलिए एक संवैधानिक आयोग है। कौन सा आयोग है ये?
ये एक संवैधानिक आयोग है, इस बात को ध्यान रखिएगा। ये करता क्या है? <clears throat> ये भारत में अनुसूचित जातियों के हितों की रक्षा हेतु कार्य करता है। देखिए, हमारा जो ये वीडियो बनाने का पूरा उद्देश्य है, उसमें कम समय में ज़्यादा से ज़्यादा जानकारी हो। जनरली क्या होता है, एक आयोग में आपको दो घंटे, तीन घंटे का वीडियो देखने को मिलता है और काफ़ी कुछ चीज़ें बेहतर भी बहुत लोग बताते होंगे, हम मानते हैं, ऐसा कुछ नहीं कह सकते किसी के बारे में, लेकिन जनरली आपको हम कम समय में पूरा एक बार जो मेन मेन चीज़ें हैं वो सब बताने की कोशिश करते हैं और आपको उसमें ये प्रयास करते हैं कि कौन सा इम्पोर्टेंस है, कौन सा नहीं है, ठीक है। अब देखिए, ये आपको बताया हमने संवैधानिक निकाय एक हो गया, दूसरा हो गया यह भारत के अनुसूचित जातियों के हितों की रक्षा हेतु कार्य करता है। ये भी इंपॉर्टेंट है, पूछ सकता है एग्जाम में कि यह कार्य क्या करता है, तो कार्य ये है इसका। ये भारत के संविधान में अनुच्छेद 338 ए के तहत यह संविधान में आयोग के रूप में एक जगह प्राप्त की हुई है। अब देखिए, जो पृष्ठभूमि को एक बार हम रिवीजन करके देखते हैं, क्यों? क्योंकि सेम यही चीजें आपको ध्यान होगा शायद अच्छे से, सेम यही चीजें हमने आपको बताई हुई हैं, ध्यान होगा। और इसी का जो जब हमने अनुसूचित जाति आयोग के बारे में आपको बताया था, उस समय हमने आपको पूरी पृष्ठभूमि बताई थी कि यह एस सी एस टी के लिए कर्तव्यों का निर्वहन करने के लिए एक राष्ट्रीय आयोग का गठन का प्रावधान है, जिसमें उनके कल्याण के लिए, सुरक्षा उपायों के लिए, सुरक्षा उपायों से संबंधित सभी जो प्रावधान है उसको लागू करने का प्रयास करते हैं, मामलों की जांच करना, निगरानी करना, अनुसूचित जाति एवं जनजाति से संबंधित विशिष्ट शिकायतों के मामलों में पूछताछ कर सकता है यह आयोग। उनकी सामाजिक आर्थिक विकास योजना प्रक्रिया में भाग लेने के साथ सलाह देना भी के का भी अधिकार है इसका। ये हो गई पृष्ठभूमि, ये दोनों के लिए है। किसके लिए है? एस सी, ये हो गया एस सी के लिए भी और साथ में एस टी के लिए भी, ये दोनों के लिए है। हुआ क्या था शुरुआत में, जब संविधान हमारा लागू हुआ तो उसके बाद क्या है, एक विशेष अधिकारी की नियुक्ति राष्ट्रपति के द्वारा नियुक्ति की गई। कैसे की गई? जो संविधान के प्रारंभ में अनुच्छेद 338 था। देखिए, अभी जब संविधान प्रारंभ हुआ, लिखा गया, तो उसमें केवल अनुच्छेद 338 की चर्चा दी गई थी। इसके तहत क्या एक विशेष अधिकारी की नियुक्ति होती थी, और ये क्या है, ये जो विशेष अधिकारी की नियुक्ति कौन करता था, ये करता था आपका राष्ट्रपति के द्वारा इसकी नियुक्ति होती थी। और इस विशेष अधिकारी को आयुक्त के रूप में, क्या नाम होता था इसका, आयुक्त के रूप में इसको नामित होता था, ठीक है। अब थोड़ा सा जब आवश्यकता हुई, जब थोड़ी विकास हुआ कि आगे और कुछ करना चाहिए, तब क्या हुआ, तब भारत में पैंसठवां संविधान संशोधन अधिनियम 1990 ये, ये लागू हुआ। इसके आधार पे क्या हुआ, देखिए, यह पैंसठवां जो संविधान संशोधन है, ये ध्यान से आप देखेंगे, ये तो 12 मार्च, इसी के आधार पर 12 मार्च उन्नीस सौ बानवे को को एक सदस्यीय प्रणाली को किसमें कन्वर्ट कर दिया गया? बहुसदस्यीय के रूप में कर दिया गया। मतलब इसके देखिए अभी तक क्या स्थिति होती थी, अभी केवल एक ही सदस्य होता था, लेकिन बाद में इसको क्या कर दिया गया, इसको कर दिया गया बहुसदस्यीय कर दिया गया, मतलब एक से ज्यादा कर दिया गया। तो उस समय कुल 10 लोग हुआ करते थे उस आयोग में, और ये दोनों, यह शेड्यूल कास्ट और शेड्यूल ट्राइब, मतलब अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति, इन दोनों के लिए काम करता था। ठीक है, उसके बाद क्या हुआ, पैंसठवें संविधान संशोधन से जो आपको बताया 1990 में हुआ, इसमें अनुच्छेद 338 में संशोधन भी किया गया और एक सदस्य से क्या कर दिया गया, बहु सदस्य कर दिया गया, जो 10 सदस्य हुआ करते थे इसमें। यहाँ तक क्लियर हो गया। ये दोनों की कहानी हमने आपको बताई थी, एक जैसी चल रही थी। अब आगे आता है, जैसे फिल्मों में ट्विस्ट आता है, सेम उस प्रकार से इसमें ट्विस्ट आ रहा है। ये नवासीवां संविधान संशोधन 2003, ठीक है, इसमें क्या हुआ, इसके आधार पर संशोधन में अनुसूचित जाति एवं अनुसूचित जनजाति इन दोनों के लिए क्या है, जो पहले से आयोग था राष्ट्रीय आयोग को वर्ष 2004 में, कब, 2004 में अलग-अलग आयोगों में बदल दिया गया और इसके तहत एक राष्ट्रीय अनुसूचित जाति आयोग कर दिया गया, national commission of schedule caste. और दूसरा देखो, फिर national commission of schedule caste, इसका क्या है, आर्टिकल 338 है। और national commission of schedule tribe, इसके लिए एक संशोधन करके उसमें एक क्लास और जोड़ दिया गया और वो कर दिया गया है 338 ए। अब यहाँ पर संवैधानिक आधार क्या हुआ, national commission of schedule tribe का क्या हो गया, 338 ए। अब क्लियर हो गया। अब यहाँ से थोड़ी सी कहानी बदल गई। अब जो भी आगे हम बात करेंगे वो national commission of schedule tribe के आधार पर हम लोग इसमें बात करेंगे। ठीक है, अब हम की संरचना की बात करते हैं। देखिए संरचना सेम वैसी होती है जैसी शेड्यूल कास्ट में होती है, सेम होती है शेड्यूल ट्राइब में। सेम होता क्या होता है, एक अध्यक्ष होगा और चार सदस्य होंगे और इस चार को आप एक वाइस प्रेसिडेंट मान सकते हैं, ये प्रेसिडेंट हो गया और तीन अन्य लोग होंगे, तो टोटल कितना हो गया, ये आपका एक प्रेसिडेंट हो गया, एक वाइस प्रेसिडेंट हो गया और तीन और लोग हो गए, मतलब टोटल पाँच लोग इसमें होते हैं। ये सेम संरचना आपको किसमें, राष्ट्रीय अनुसूचित जाति, राष्ट्रीय अनुसूचित जनजाति आपको हर जगह देखने को मिलेगी। ठीक है, यहाँ तक क्लियर हो गया आपको। अब हम लोग थोड़ा सा इंपॉर्टेंट बातों में कर लेते हैं, क्या है इंपॉर्टेंट।
देखिए ये है इंपॉर्टेंट। पहला क्या है, एक संवैधानिक आयोग है, एक पॉइंट ये हुआ। दूसरा क्या है, अनुच्छेद 338 ए, ये दूसरा पॉइंट हो गया, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। फिर हम इसके इसके आगे बढ़ते हैं तो क्या है इसका यदि इतिहास के बारे में देखें तो वहां पे क्या है, 338 में ही इसका इतिहास, यदि एसटी के बारे में पूछेगा इतिहास तो अनुच्छेद 338 ही है, वहां पर विशेष अधिकारी है। और यदि ये पूछेगा एसटी के बारे में तो अभी भी जो आपको चर्चा करनी है वो अनुच्छेद 338 के बारे में ही करनी है। ये कब तक, जब तक इनका विभाजन नहीं होता, जब तक ये सेपरेट आयोग नहीं बन जाते हैं, ठीक है। इसको क्या कहते थे, इसको आयोग कहते थे। इसका पैंसठवां संविधान संशोधन 1990, ये भी इंपॉर्टेंट है, ये तीसरा पॉइंट मान लीजिए, 12 मार्च उन्नीस सौ बानवे को हुआ। इसका आयोग जो अधिनियम का ईयर है उसको अच्छे से याद कीजिएगा। फिर ये सबसे इंपॉर्टेंट आपका चौथा नंबर, जहां पर क्या है आपका नेशनल कमीशन शेड्यूल कास्ट और शेड्यूल ट्राइब अलग अलग हो गए हैं। ये आपका ये इसमें आप देखेंगे 338 ए आ गया, मतलब ये पांचवा पॉइंट हो गया, ठीक है। और छठवां पॉइंट इसकी संरचना है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, बिल्कुल ये ध्यान दीजिएगा, ये आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, अच्छे से आप इसको रिवीजन कर लीजिएगा। लेकिन एक समानता आप जरूर समझिएगा कि सबकी समानता क्या है, समानता सब में है, चाहे आप national commission of schedule caste पढ़ेंगे, national commission of schedule tribe पढ़ेंगे या नेशनल कमीशन ऑफ बैकवर्ड, ये यदि आप देखेंगे तो वहां भी आपको सेम चीज देखने को मिलेगी, ठीक है। अब देखिए हमने आपको इसके पहले जो पेज में संरचना थी उसमें एक अध्यक्ष था, एक उपाध्यक्ष था और तीन सदस्य थे, मतलब टोटल कितने हो गए, पांच, ठीक है। ये भी इंपॉर्टेंट हो गया। अब इसकी इंपॉर्टेंट पदावधि क्या होगी, तीन वर्ष। तीन वर्ष के लिए नियुक्त राष्ट्रपति के द्वारा नियुक्त किया जाएगा और अधिकतम दो कार्यकाल के लिए। कितने कार्यकाल के लिए, दो कार्यकाल के लिए। अब यदि वर्तमान अध्यक्ष की बात करें तो इसमें वर्तमान अध्यक्ष कौन है, हर्ष चौहान। वर्तमान उपाध्यक्ष अंसुला उइके हैं और प्रथम अध्यक्ष हैं कुंवर सिंह। ये बिल्कुल भी इंपॉर्टेंट है, आपको बिल्कुल ही अच्छे से याद करना है, ठीक है। अब हम लोग अब इसके कार्य क्या क्या हैं, देखिए कार्य लगभग वही कार्य आपको मिलेंगे जो कार्य आपको देखने को मिले थे किसमें, एसटी में, तो SC में सॉरी। तो जो SC के कार्य हैं क्या है, संविधान के तहत जो एसटी जो होते हैं उनको प्रदान किए गए सुरक्षा उपायों के संबंध में सभी मुद्दों की निगरानी और जांच करना, उनके अधिकारों और सुरक्षा उपायों से वंचित करने से संबंधित शिकायतों के मामलों में पूछताछ करना, और सामाजिक आर्थिक जो एस सी होते हैं, सामाजिक आर्थिक विकास योजनाओं पर केंद्र या राज्य सरकारों को सलाह देना, इन सुरक्षा उपायों के कार्यान्वयन हेतु राष्ट्रपति को नियमित तौर पर रिपोर्ट प्रस्तुत करना। देखिए, रिपोर्ट किसको प्रस्तुत की जा रही है? राष्ट्रपति को। ध्यान दीजिएगा, ये जो राष्ट्रपति को रिपोर्ट प्रस्तुत की जा रही है, तो कभी पूछता है कि रिपोर्ट किसको दी जाएगी, ये कौन किसको देता है ये आयोग, तो आपको पता होना चाहिए राष्ट्रपति को दे-, देता है। ठीक है, सामाजिक आर्थिक विकास और अन्य कल्याणकारी गतिविधियों को बढ़ावा देने हेतु उठाए जाने वाले कदमों की भी सिफारिश करना इसका मुख्य काम होता है। जो एसटी समुदाय के कल्याण, सुरक्षा, विकास और उन्नति के संबंध में अन्य जो कार्य होते हैं वो भी करेंगे। मतलब कार्य सेम वही है जो ये आपने एससी के लिए पढ़े हैं, सेम आपको कार्य वही मिलेंगे जो इसमें होते हैं। अब देखिए संवैधानिक प्रावधान की बात करें, संवैधानिक प्रावधान भी आपको वही मिलेंगे जो अभी हमने किसमें एससी में पढ़े थे। क्या पढ़ा था? पंद्रह चार में अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति की उन्नति हेतु विशेष प्रावधानों को संदर्भित करता है। ये पंद्रह चार आपको ध्यान बताया है, आर्टिकल चौदह, आर्टिकल पंद्रह, आर्टिकल सोलह, आर्टिकल सत्रह और आर्टिकल अठारह, ये क्या होते हैं? ये आपका स्वतंत्रता का अधिकार में आते हैं। आर्टिकल चौदह में क्या है? विधि के आधार पर स्वतंत्रता रहेगी। पंद्रह सामाजिक रूप से स्वतंत्रता रहेगी। सोलह आपके जो नौकरी वगैरह होती है, जॉब होती है, उसमें स्वतंत्रता रहेगी, मतलब कोई भी भर सकता है। अठारह में क्या अस्पृश्यता, मतलब क्या छुआछूत हो गई। और अठारह में लास्ट में क्या होगा, आपने उपाधियों का अंत, मतलब किसी भी प्रकार की उपाधि। देखिए जनरली उपाधि क्या होती है, दो प्रकार से दी जाती है। अभी वर्तमान में, पहले समय आप देखा राय बहादुर लगा रहे हैं, ठाकुर साहब लगा रहे हैं या कुछ भी चीजें हैं, नहीं, पहले क्या होता, अब, अब केवल या तो वह शैक्षणिक एजुकेशनल लगा सकते हैं या वो एजुकेशन लगा लेंगे, या योग्यता, मतलब जैसे आप देख रहे हैं योग्यता जो संवैधानिक योग्यता या पद है उनके आधार पर वो है पोस्ट के आधार पर भी बस लगा सकते हैं। उसके अलावा कोई भी आधार नहीं है जिसमें अपने नाम के आगे कुछ वो लगाए। ठीक है, अब चलिए इसको हम लोग समझते हैं। अनुच्छेद पंद्रह चार में क्लियर हुआ, ये क्या हो गया, पंद्रह चार सामाजिक रूप से समानता, समानता की बात बोलता है ये। सोलह चार आ में ये, ये आरक्षण, ये आरक्षण हेतु मतलब आरक्षण का प्रावधान करता है, मतलब पदों से संबंधित ही, जॉब से संबंधित ही यह कार्य इसमें सोलह चार में देखने को मिलेगा आपको। अनुच्छेद सत्रह में क्या है, अस्पृश्यता को समाप्त करना। अभी हम बताया हमने आपको सत्रह में क्या है, अस्पृश्यता, छुआछूत से संबंधित जो भी प्रावधान होंगे वो आपको सत्रह में देखने को मिलेंगे। अनुच्छेद छियालीस में क्या है, एस सी एस टी और समाज के कमजोर वर्गों के शैक्षणिक व आर्थिक हितों को प्रोत्साहन और सामाजिक अन्याय एवं शोषण के सुरक्षा प्रदान करता है, ये अनुच्छेद छियालीस में है। ठीक है, अनुच्छेद 335 क्या कहता है? इसमें यह कहता है कि संघ और राज्यों के मामलों में सेवाओं और पदों पर नियुक्ति हेतु अनुसूचित जातियों एवं अनुसूचित जनजातियों के सदस्यों के दाव, दावे को लगातार प्रशासनिक दक्षता के साथ ध्यान में रखा जाएगा। मतलब पूछ रहे कि थ्री थर्टी फाइव किससे संबंधित है, आपको पता होना चाहिए। एस सी एस टी के जो सदस्यों के दावे हैं उनके आधार पर यह प्रशासनिक दक्षता के में ध्यान रखने के से जुड़ा हुआ है, ठीक है। अब अनुच्छेद 330 ये बहुत इंपॉर्टेंट है। अनुच्छेद 332, 330 क्या है? 330 लोकसभा, लोकसभा में सीटों के आरक्षण संबंधित है। और 332 में क्या है? विधानसभा, विधानसभा राज्यों से संबंधित जो है उसमें यह कंप्लीट है कि उनमें जो आरक्षण होगा इसी के आधार पर होगा, ठीक है। संविधान भाग 9 में क्या दिया गया है? पंचायतों में भी क्या दिया है? SC और एसटी को आरक्षण की परिकल्पना की गई है, ये भी संवैधानिक प्रावधान है। क्लियर हो गया आप लोग को? कोई कुछ भी हो तो आप प्लीज कमेंट जरूर कीजिएगा। आप अब हम लोग लास्ट में पहुँचते हैं किसमें? मध्य प्रदेश अनुसूचित मध्य प्रदेश राज्य अनुसूचित जनजाति आयोग, ये मध्य प्रदेश एसटी कमीशन, ठीक है, एसटी कमीशन। इस पर देखेंगे आप तो इसमें क्या है? अधिनियम क्रमांक 25 उन्नीस सौ पंचानवे के अंतर्गत 29 जून उन्नीस सौ पंचानवे, ये बिल्कुल इंपॉर्टेंट है क्योंकि एमपी के हिसाब से अक्सर पूछता है ये, तो आपको पता होना चाहिए कि 29 जून उन्नीस सौ पंचानवे को क्या है, यह अधिनियम क्रमांक 25 में उन्नीस सौ पंचानवे के आधार पर इसका गठन हुआ था 29 जून उन्नीस सौ पंचानवे को, ठीक है। इसमें क्या एक अध्यक्ष और दो अशासकीय सदस्य होते हैं, मतलब वन प्लस टू की संरचना होती है इसमें, मतलब टोटल कितने हो गए? तीन हो गए। वर्तमान अध्यक्ष कौन है? गजेंद्र सिंह राजू खेड़ी। देखिए ये बिल्कुल हमने अपडेट करने की कोशिश की है, ये बिल्कुल अपडेट, बाकी एक बार आप एग्जाम के पहले एक बार चेक कर लीजिएगा क्या है, शायद आपको समझ में आए। तो ये बिल्कुल इंपॉर्टेंट है, इसको आप बहुत ध्यान से समझने की कोशिश कीजिएगा और याद करने के लिए भी, ठीक है। और इसके जो कार्य हैं उस कार्यों के बारे में हम समझते हैं। तो कार्य क्या है? कार्य में आप देखेंगे तो आयोग के कार्य क्या है, इसे कार्य वही है, इसमें संविधान के अधीन तस्मय प्रवत किसी अन्य विधि के अधीन दिए गए संरक्षण के लिए हित प्रहरी, हित प्रहरी के रूप में काम करेगा ये आयोग, मतलब उनके हितों का ध्यान रखेगा। किन्हीं विशिष्ट जातियों, मूल वंशों या जनजातियों या ऐसी जातियों, मूल वंशों या जनजातियों के भागों या उनमें से यूथों को संविधान और आदेश 1950 में सम्मिलित करने के लिए कदम उठाने के लिए राज्य सरकार को सिफारिश करेगा। मतलब बहुत से ऐसे जो इसमें शामिल नहीं है लिस्ट में, उसको शामिल किया जाएगा, इसका भी प्रयास करेंगे, ठीक है।
अनुसूचित जन जातियों के कल्याण के लिए बने कार्यक्रमों के से समुचित तथा यथा समय कार्यान्वयन की निगरानी करे। राज्य सरकार या किसी अन्य निकाय या प्राधिकरण के कार्यक्रमों के संबंध में जो ऐसे कार्यक्रमों के लिए जिम्मेदार हैं, सुधार हेतु सुझाव दे। लोक सेवाओं एवं शैक्षिक संस्थाओं में प्रवेश के लिए अनुसूचित जातियों के लिए आरक्षण किससे संबंधित, कि आरक्षण से संबंधित भी ये कार्य करते हैं और सुझाव देते हैं, ऐसे कृत्यों का पालन जो राज्य सरकार दे सके। मतलब सेम वही कार्य हैं जो राष्ट्रीय स्तर पे आपको अनुसूचित जनजाति या अनुसूचित राष्ट्रीय जो जनजातीय आयोग है उसके रहेंगे, सेम वही आपको राज्य के आयोग को देखने को यहाँ मिलेंगे। ठीक है, तो ये आपका कंप्लीट हो गया। आपका क्या कंप्लीट हो गया? राष्ट्रीय अनुसूचित जनजाति और मध्य प्रदेश राष्ट्रीय, मध्य प्रदेश राज्य अनुसूचित जनजाति। इसके आधार पर आप क्वेश्चन अच्छे बन सकते हैं। प्लीज आप लोग बहुत अच्छे से अभी से पढ़ना शुरू कीजिए, अपने शॉर्ट नोट्स जरूर बनाइए। आगे ये यही शॉर्ट्स नोट देखिए, उस शॉर्ट नोट्स जो बनाते हैं, ये देखिए इसका फायदा क्या होता है। ये जो शॉर्ट नोट्स होते हैं ना, इसका फायदा क्या होते हैं, ये तो एक प्री में काम होता है आपके बहुत, और दूसरा होता है आपका प्री के साथ साथ जब मेंस लिखते हैं आप लोग, मेंस में थ्री मार्कर होता है ना, थ्री मार्कर, थ्री मार्कर जब प्रश्न में आपके ये नोट्स बहुत काम आते हैं, क्योंकि जो प्री का जो सिलेबस है लगभग सत्तर परसेंट साठ प्रतिशत आपको सेम दिखेंगे आपको किसमें, मेंस में। और यदि आपके छोटे-छोटे प्रश्न होते हैं वो आपके बने रहेंगे तो आप उसको बहुत अच्छे तरीके से लिख सकते हैं, समझ सकते हैं और उसको आपके दिमाग में सेट रहेगा। अचानक कोई प्रश्न आ जाए तो आप कम से कम लिखने की स्थिति में तो हो सकते हैं ना। ठीक है, चलिए आज का ये कंप्लीट हो गया आपका। अब हम कल ओबीसी कमीशन पढ़ेंगे। क्या पढ़ेंगे? ओबीसी कमीशन, जिसमें आप लोग को पूरा कंप्लीट समझाने का प्रयास करेंगे। ठीक है, okay, thank you very much.